Drama के स्टार्ट में हम हमारी हीरोइन क्वीन को देखते हैं, जो कि अपने पांच बच्चों के साथ अब्रॉड से वापस चाइना आई है, क्योंकि वो एक फेमस डिज़ाइनर बन चुकी है जिसे कि लिन कंपनी ने इनवाइट किया है। तभी यहाँ से दो लोग बातें करते हुए गुजरते हैं कि मिस्टर लिन जल्दी सी से शादी करने वाले हैं। सी का नाम सुनकर क्वीन को अपना पास्ट याद आता है, क्योंकि सी एक्चुअल में उसकी स्टेप सिस्टर होती है, जो कि उसे बहुत ज़्यादा ड्रंक करके एक होटल रूम में छोड़ देती है। तभी इस रूम में ड्रंक कंडीशन में लिन भी आता है और उसके साथ नाइट स्पेंड कर लेता है। मॉर्निंग में जब क्वीन की आंखें खुलती है तो वो बहुत ही Shocked होती है और चुपचाप घर के लिए निकल लेती है। इधर सी अपने पेरेंट्स से कहती है कि अपनी पाँच करोड़ की डील जल्दी डन हो जाएगी, क्योंकि मैं क्वीन को मिस्टर जेंग के रूम में छोड़कर आई हूँ। लेकिन तभी उसे मिस्टर जेंग का कॉल आता है कि तुम्हारी सिस्टर तो मेरे पास आई ही नहीं है, इसलिए मैं तुम्हारे साथ कॉन्ट्रैक्ट साइन नहीं करूँगा। तभी यहाँ पर क्वीन भी पहुँच जाती है और ये सारी बातें सुन लेती है, अपने पेरेंट्स पर गुस्सा करने लगती है और अपने डैड से कहती है कि आप मेरे साथ ऐसा कैसे कर सकते हो, मैं भी तो आपकी ही बेटी हूँ। लेकिन उसके डैड तो उसे ही चाटा लगा देते हैं और कहते हैं कि तुम्हारी वजह से मुझे करोड़ों का नुकसान हुआ है, तुम किसी काम की नहीं हो। क्वीन कहती है कि आप हमेशा इन लोगों की ही साइड लेते हैं, जबकि आपको अच्छे से पता है कि इन्होंने ही मेरी मॉम को मारा है। लेकिन उसके डैड तो उसकी किसी भी बात पर ध्यान नहीं देते। तभी स्टेप मॉम भी कहने लगती है कि चाहे तुम कितनी भी कोशिश कर लो, लेकिन कभी पता नहीं लगा पाओगे कि तुम्हारी मॉम की डेथ कैसे हुई थी। जो सुनकर क्वीन गुस्से से उनका गला दबाने लगती है तो उसकी स्टेप सिस्टर उसे पीछे से हिट कर देती है, जिससे कि क्वीन वहीं पर बेहोश हो जाती है। तभी एक सर्वेंट आकर बताता है कि मिस्टर लिन हमारे घर की तरफ ही आ रहे हैं, जो सुनकर तीनों ही Shocked हो जाते हैं कि इतना रिच बंदा हमारे घर की तरफ क्यों आ रहा है, इसलिए वो लोग तुरंत ही घर के बाहर आ जाते हैं। यहाँ पर लिन अपनी कार से उतरता है और उन्हें एक नेकलेस दिखाने लगता है और पूछता है कि क्या ये तुम्हारा है। सी नेकलेस को देखकर पहचान जाती है कि ये तो क्वीन का नेकलेस है। लिन कहता है कि जिस भी लड़की का ये नेकलेस है उसने कल रात मेरे साथ नाइट स्पेंड की थी, और इस बात का फ़ायदा उठाते हुए सी तुरंत ही बोल देती है कि ये नेकलेस तो मेरा है, कल रात आपके साथ मैं ही थी। लिन उसे कल के लिए thanks बोलता है और उसे काफ़ी सारे गिफ्ट देने लगता है। लेकिन सी जैसी लालची लड़की का इतने से गिफ्ट से क्या होगा। वो तो कहती है कि मुझे ये गिफ्ट नहीं चाहिए, मैं चाहती हूँ कि आप मेरी रिस्पॉन्सिबिलिटी उठाएं। लिन कहता है कि ठीक है, मैं तुम्हारी रिस्पॉन्सिबिलिटी उठाने के लिए तैयार हूँ और वहाँ से चला जाता है। उसके जाते ही डैड कहने लगता है कि हमें जल्दी क्वीन को रास्ते से हटाना होगा, कहीं ऐसा ना हो कि वो सारी बातें मिस्टर लिन को बता दें, इसलिए वो जल्दी से घर के अंदर आते हैं। लेकिन तब तक क्वीन वहाँ से गायब थी। जिसके बाद हमें नाइन मंथ बाद का सीन दिखाया जाता है, जहाँ पर क्वीन की डिलीवरी हो रही होती है। नर्स उसे बताती है कि तुम्हें पाँच बच्चे हुए हैं, जो सुनकर तो क्वीन बेहोश ही हो जाती है। प्रेजेंट में क्वीन सोचती है कि सी तुम मेरे होते हुए कभी भी खुश नहीं रह सकती, अब मैं वापस आ गई हूँ और तुम्हारी किसी भी अच्छी फैमिली में शादी नहीं होने दूंगी, मैं तुमसे अपना बदला लेकर रहूँगी। तभी यहाँ पर लिन भी आ रहा होता है, जो कि अपनी कार में बैठने जा रहा होता है। तभी उसके पास क्वीन की बेटी आ जाती है और उसे डैड कहने लगती है। लिन उसे गोद में उठाकर कहता है कि मैं तुम्हारा डैड नहीं हूँ, तुमने गलत समझ लिया है। लेकिन वो तो कहती है कि मैं आपकी ही बेटी हूँ, क्योंकि आप हैंडसम हैं, मॉम इतनी ब्यूटीफुल है, तभी तो मैं इतनी क्यूट हूँ ना।
लिन पूछता है कि वैसे तुम्हारी मॉम कहाँ पर है? वो बताती है कि मेरी मॉम इधर है, लेकिन वहाँ पर कोई नहीं होता है। तभी वहाँ पर भागते हुए क्वीन आती है और अपनी बेटी से कहती है कि तुम्हें अकेले ऐसे नहीं आना चाहिए था। यहाँ पर क्वीन लिन को देखकर पहचान लेती है कि ये तो वही पर्सन है ना जो कि सी से शादी करने वाला है। और लिन भी क्वीन को देखकर सोचने लगता है कि ये इतनी फैमिलियर क्यों लग रही है। क्वीन उसे सॉरी बोलकर अपनी बेटी को लेकर जाने लगती है। लिन सोचता है कि मुझे ऐसा क्यों लग रहा है जैसे मेरी बेटी मुझसे दूर जा रही है, और वो क्वीन का हाथ पकड़ लेता है और उससे पूछता है कि इसका फादर कौन है। क्वीन कहती है कि वो मर चुका है और अपनी बेटी को लेकर जाने लगती है, लेकिन तभी वहाँ पर फैंग आ जाता है और उसकी बेटी को गोद में उठा लेता है, जो देखकर लिन मिसअंडरस्टूड कर लेता है कि शायद फैंग ही इस बच्ची का फादर है। यहाँ पर लिन का असिस्टेंट कहता है कि मैडम सी ने आपको घर पर बुलाया है, लेकिन लिन घर जाने से मना कर देता है और कंपनी चलने के लिए कहता है। जो सुनकर असिस्टेंट सोचता है कि मिस्टर लिन हमेशा काम में ही बिजी रहते हैं, पता नहीं शादी के बाद इनका क्या होगा। इधर लिन घर पहुंचती है और घर जाकर फैंग को थैंक्स कहती है उसकी हेल्प करने के लिए, क्योंकि इतने टाइम से फैंग ही उसकी हेल्प करते आ रहा था। फैंग कहता है कि थैंक्स कहने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन अभी तक भी मैं तुम्हारा एक काम नहीं कर पाया हूँ। मुझे ये पता नहीं चल पा रहा कि तुम्हारी मॉम की डेथ कैसे हुई थी। क्वीन कहती कि तुम टेंशन मत लो, अब मैं वापस आ गई हूँ ना तो मैं सब कुछ पता लगा लूँगी। अभी एक काम है जो मुझे करना है। वो किसी को कॉल लगाती है और कहती है कि मैं आपके जॉब के ऑफ़र को एक्सेप्ट करती हूँ। उसने लिन कंपनी के ही जॉब के ऑफ़र को एक्सेप्ट किया होता है। नेक्स्ट सीन में क्वीन सो रही होती है, तभी उसे अपने पास का ड्रीम आता है और वो अचानक से उठ जाती है। तभी यहाँ पर उसका बेटा आता है और कहने लगता है कि आप फिर से डर कर उठ गई, आपको वही ड्रीम आया है क्या? क्वीन कहती है कि नहीं बेटा, मैं ठीक हूँ। उसका बेटा कहने लगता है कि अब हम लोग वापस आ गए हैं तो आप यहाँ पर हमारे फादर को क्यों नहीं ढूंढ लेती हैं, हम लोग अपने फादर से मिलना चाहते हैं। लेकिन क्वीन कहती है कि तुम्हारे फादर नहीं हैं, वो मर चुके हैं। वो कहने लगता है कि आप मुझे पागल नहीं बना सकती, मैं कोई दो साल का छोटा बेबी नहीं हूँ, मुझे अच्छे से पता है कि हमारे डैड जिंदा है, फिलहाल आप रेस्ट कीजिए। ऐसा कहकर वो रूम से बाहर आ जाता है। बाहर आकर वो अपने भाई से बात करने लगता है कि मॉम हमसे डैड के बारे में छुपा रही है, तो हमें खुद ही अपने डैड के बारे में पता करना होगा। मुझे लगता है कि जो मिस्टर लिन है ना, वही हमारे डैड है, क्योंकि वो हमारे जैसे ही दिखते हैं। तो मेरे पास एक आइडिया है ताकि हम उनसे मिल सकें। इधर हम लिन को देखते हैं जो कि देर रात तक ऑफिस में ही काम कर रहा होता है। तभी वहाँ पर सी आ जाती है और कहने लगती है कि मुझे पता चला है कि तुमने डिनर नहीं किया है, इसलिए मैं तुम्हारे लिए खाना लेकर आई हूँ। लिन कहता है कि तुम्हें कंपनी में आने की ज़रूरत नहीं थी। सी कहने लगती है कि तुम घर पर भी नहीं आए थे, तुम मुझसे इतना दूर क्यों रहते हो? कल तो हमारी इंगेजमेंट भी होने वाली है। लेकिन लिन तो उसमें बिल्कुल भी इंटरेस्ट नहीं ले रहा होता, लेकिन सी तो उसके पीछे ही पड़ जाती है और उसे किस करने की कोशिश करती है। लेकिन तभी वहाँ पर असिस्टेंट आ जाता है और लिन को बताने लगता है कि किसी ने हमारे सॉफ्टवेयर को हैक कर लिया है, जिस वजह से हमें बहुत ही प्रॉब्लम हो रही है। लिन कहता है कि किसी को काम पर लगाओ जो कि हमारे सॉफ्टवेयर को जल्दी से ठीक कर सके। असिस्टेंट कहता है कि कोई कुछ भी नहीं कर पा रहा है और इसमें लिखा हुआ आ रहा है कि आप हमारे डैडी हैं। ये सुनते ही सी कहने लगती है कि ऐसा नहीं हो सकता है। लिन कहता है कि कैसा नहीं हो सकता है, तो सी तुरंत ही बात को पलट देती है और मन में सोचने लगती है कि क्वीन तो कई सालों से वापस नहीं आई है और वो प्रेग्नेंट भी नहीं हो सकती। मुझे मिस्टर लिन से इस बात को छुपा कर रखना होगा कि उनके साथ जिसने नाइट स्पेंड की थी वो लड़की मैं नहीं बल्कि क्वीन थी।
और लिन से कहने लगती है कि लगता है आप अपने काम में बहुत ही बिजी है, इसलिए मैं जाती हूँ, लेकिन कल एंगेजमेंट में टाइम से पहुँच जाना। और वहाँ से चली जाती है। नेक्स्ट मॉर्निंग पांचों बच्चे मिलकर प्लानिंग कर रहे होते हैं कि हम लोग जल्दी अपने डैड को ढूंढ लेंगे क्योंकि हमने उनके सॉफ्टवेयर को हैक कर लिया है। तभी क्वीन उनके लिए ब्रेकफास्ट लेकर आती है और उनसे कहती है कि अच्छे से घर पर रहना, मुझे काम से बाहर जाना होगा। वो कहते हैं कि ठीक है मामा आप जाइए, हम लोग अच्छे से रहेंगे। लेकिन उसके जाते ही वो लोग फिर से अपनी प्लानिंग में लग जाते हैं। नेक्स्ट सीन में लिन कार में होता है जहाँ पर उसका असिस्टेंट उसे बताता है कि नई डिज़ाइनर ने हमारी जॉब को एक्सेप्ट कर लिया है, तो आपको उनसे मिलना चाहिए। वो कहता है कि तुम उसे हमारी इंगेजमेंट पार्टी में बुला लो, मैं उससे वहीं पर मिल लूँगा। नेक्स्ट सीन एंगेजमेंट पार्टी का होता है जहाँ पर सी सबसे कह रही होती है कि मिस्टर लिन तो मुझसे बहुत प्यार करता है। वो खुद ही अपने मुंह मियाँ मिट्ठू बन रही होती है तो उसकी फ्रेंड्स भी उसकी तारीफ़ करने लगती है कि तुम तो बहुत लकी हो जो इतने रिच और हैंडसम बंदे से तुम्हारी शादी हो रही है। तभी यहाँ पर क्वीन भी आ जाती है जिसे देखकर सी के तो होश ही उठ जाते हैं कि ये यहाँ पर क्या कर रही है। सी क्वीन से कहने लगती है कि तुम कौन हो और मेरी इंगेजमेंट पार्टी में क्या कर रही हो, चली जाओ यहाँ से। क्वीन कहती है कि शायद तुम मुझे पहचान नहीं पाई, मैं तुम्हारी सिस्टर हूँ। लेकिन सीता उसे पहचानने से साफ इनकार कर देती है और उसे वहाँ से जाने के लिए कहती है। क्वीन कहती है लेकिन मुझे तो स्पेशली इस पार्टी में बुलाया गया है और उसे इनविटेशन कार्ड दिखाने लगती है। लेकिन सी कहती है कि मुझे इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता और गार्ड से कहती है कि इसे यहाँ से निकाल दो। क्वीन कहने लगती है कि कितनी अजीब बात है ना कि तुम इतने सालों में अपनी सिस्टर को ही भूल गई, चलो मैं तुम्हें याद दिला देती हूँ। और वो सी को एक चांटा लगा देती है जिस पर सी को भी गुस्सा आता है और वो भी उसे चांटा लगाने वाली होती है। लेकिन तभी लिन आकर उसका हाथ पकड़ लेता है और कहता है कि ये तुम क्या कर रही हो। सी कहती है देखो ना ये लड़की मुझे अपनी सिस्टर कह रही है, ये मेरी कोई सिस्टर विस्टर नहीं है, कोई बेहरूपिया है, तुम इसे यहाँ से निकाल दो। लेकिन लिन यहाँ पर क्वीन को देखकर पहचान जाता है कि ये तो एयरपोर्ट वाली लड़की है। और क्वीन भी कहने लगती है कि अच्छा तो आप हैं मिस्टर लिन, हमारी मुलाकात फिर से हो गई। और कहती है कि आपने ही तो मुझे इस पार्टी में बुलाया है और इनविटेशन कार्ड दिखाने लगती है। लिन समझ जाता है कि ये वही डिज़ाइनर है जिसे मैंने यहाँ पर मिलने के लिए बुलाया है। क्वीन कहने लगती है कि इतने सालों से हम लोग मिले नहीं ना, इसलिए शायद मेरी सिस्टर मुझे पहचान नहीं पा रही। लेकिन सी उसकी बातों को इग्नोर करती है और लिन से कहती है कि हमें एंगेजमेंट स्टार्ट करनी चाहिए और वो लिन को लेकर जाने लगती है। क्वीन कहती है कि मैं तुम्हें तुम्हारी एंगेजमेंट का गिफ्ट तो दे दूँ। जिसके बाद वहाँ पर एक वीडियो प्ले होने लगता है जिसमें कि सी किसी और लड़के के साथ होती है, जो देखकर सभी लोग Shocked होते हैं। क्वीन तो ये रायता फैलाकर वहाँ से निकल लेती है, लेकिन सी चिल्लाने लगती है कि इसको बंद करो, ये सब झूठ है। वो लिन को ये बात एक्सप्लेन करने लगती है, लेकिन लिन तो उसे खुद से दूर कर देता है और एंगेजमेंट भी तोड़ देता है, जिससे किसी रोने लगती है। इधर क्वीन जैसे ही वहाँ से बाहर निकलती है उसे बाहर अपनी बेटी मिल जाती है। क्वीन उससे कहती है कि तुम मेरा पीछा करते हुए यहाँ तक आ गई, ये बिल्कुल भी सही बात नहीं है।
चलो मैं तुम्हें घर लेकर चलती हूँ। तभी वहाँ पर लिन आकर उसे रोक देता है और पूछता है कि आखिरकार तुम हो कौन। तभी लिन उसके शोल्डर पर एक बटरफ्लाई का निशान भी देख लेता है, जिसे देखकर उसे याद आता है कि ऐसा निशान तो उस लड़की को भी था जिसके साथ मैंने नाइट स्पेंड की थी। क्वीन उससे कहने लगती है कि आपको मेरा हाथ छोड़ना चाहिए, इस तरह से मेरा हाथ पकड़ना आपको शोभा नहीं देता। तो लिन उसका हाथ छोड़ देता है। क्वीन की बेटी तुरंत ही लिन को डेड कहते हुए उसके पास आ जाती है। लिन सोचने लगता है कि अगर ये इसकी मॉम है तो ये मेरी बेटी हो सकती है, लेकिन तभी क्वीन अपनी बेटी को रोकते हुए कहने लगती है कि ये तुम्हारे डैड नहीं है, और अपनी बेटी को लेकर वहाँ से चली जाती है। लेकिन लिन ने तब तक उसका बाल तोड़ लिया होता है, जिसे वो अपने असिस्टेंट को देते हुए कहता है कि इसका डीएनए टेस्ट करवाओ, मुझे लगता है कि शायद ये मेरी बेटी हो सकती है। असिस्टेंट कहने लगता है लेकिन उस रात तो आपके साथ में सी थी ना। लेकिन लिन कहता है कि मुझे नहीं लगता कि उस रात सी मेरे साथ थी, तुम उसका डीएनए करवाओ, इससे सब कुछ क्लियर हो जाएगा। इधर क्वीन बाहर आने के बाद अपनी बेटी को समझाने लगती है कि तुम्हें ऐसे यहाँ पर नहीं आना चाहिए था और आगे से ऐसे किसी को भी डैडी मत बोलना। इधर सी बहुत ही ज़्यादा गुस्सा कर रही होती है कि क्वीन के वापस आने से सब कुछ खत्म हो गया है, वो उसी दिन मर क्यों नहीं गई थी। उसकी मॉम उसे संभालने लगती है। वो कहती है कि मॉम अब मैं क्या करूँ। उसकी मॉम कहती है कि तुम टेंशन मत लो, पहले तुम इस वीडियो की प्रॉब्लम को सॉर्ट आउट करो, उसके बाद मैं तुम्हें कुछ ऐसा दूंगी कि जिसके बाद मिस्टर लिन तुम्हारे ही हो जाएंगे। भले ही क्वीन वापस आ गई है लेकिन वो कभी भी कुछ नहीं कर पाएगी। नेक्स्ट सीन में असिस्टेंट आकर लिन को डीएनए टेस्ट की रिपोर्ट दिखाता है जो कि पॉजिटिव होती है। अब लिन को ये तो पता चल जाता है कि वो बेटी उसकी ही है, लेकिन वो कंफ्यूज हो रहा होता है कि आखिर क्वीन उसे पहचान क्यों नहीं पाई। असिस्टेंट कहने लगता है कि वो आपकी बेटी है तो उसे घर पर वापस लाना चाहिए, क्या मैं कुछ गार्ड्स को भेज दूँ उनके घर पर। लिन कहता है कि क्या तुम कोई चोर हो जो ऐसा करोगे। क्वीन ने हमारे साथ कॉन्ट्रैक्ट साइन किया है ना, तो पहले तुम उसे ऑफिस बुलाओ हमारे साथ काम करने के लिए, उसके बाद हमारी बेटी को हमारे पास लाने का तरीका ढूंढेंगे। जो सुनकर असिस्टेंट कहता है कि बॉस आप तो बहुत स्मार्ट है, और वहाँ से जाने लगता है। लिन उसे रोकता है और कहता है कि ये रिपोर्ट मुझे ही देकर जाओ, और वो उस रिपोर्ट को देखकर काफ़ी खुश हो रहा होता है कि मेरी बेटी कितनी प्यारी है। नेक्स्ट सीन में क्वीन और फैंग न्यूज़ में देख रहे होते हैं कि मिस्टर लिन ने अपनी इंगेजमेंट तोड़ दी है। फैंग कहने लगता है कि तुम्हारा एक प्लान तो सक्सेसफुल हो चुका है, लेकिन अभी भी तुम्हें बहुत कुछ करना है, इसलिए थोड़ा बच के रहना। क्वीन कहती है कि तुम टेंशन मत लो, मैं उन्हें पूरी तरीके से बर्बाद कर दूंगी। तभी यहाँ पर क्वीन के पास ऑफिस से कॉल आती है। असिस्टेंट उसे जॉब पर बुलाता है ज्वाइन करने के लिए, लेकिन क्वीन कहती है कि मैं रिज़ाइन करना चाहती हूँ। असिस्टेंट कहता है कि अगर आप ऐसा करोगी तो आपको तीन गुना कंपनसेशन देना होगा। जो सुनकर क्वीन कहती है कि ठीक है मैं जॉब पर आ जाऊँगी, लेकिन फैंग उसे जाने से मना कर रहा होता है। क्वीन कहती है कि तुम टेंशन मत लो, मैं सब कुछ हैंडल कर लूँगी, लेकिन तुम मेरे बच्चों का ध्यान रखना और प्लीज़ कोई नैनी भी अरेंज कर दो। यहाँ पर उसकी बेटी सारी बातें सुन लेती है और नेक्स्ट डे वो ऑफिस पहुँच जाती है, जहाँ पर असिस्टेंट उसे काफ़ी अच्छे से संभालता है और उसे लिन की चेयर पर बिठा देता है और कहता है कि तुम यहीं पर रहना, मैं अभी मीटिंग में बिजी है।
वो अपने भाइयों को कॉल करके बताने लगती है कि मैं डैड के ऑफिस पहुंच गई हूँ और वहीं पर खेलने लगती है। तभी यहाँ पर सी आती है और लिन की कॉफ़ी में कुछ मिला देती है और उसे ऐसा करते हुए क्वीन की बेटी देख लेती है और ऑफिस में अपनी मॉम को ढूंढने के लिए जाती है। इधर लिन अपने केबिन में आ जाता है। असिस्टेंट कहता है कि अभी तो आपकी बेटी यहीं पर थी, मैं उसे ढूंढ कर आता हूँ, शायद वो बाहर गई होगी। असिस्टेंट के जाने के बाद लिन उस कॉफ़ी को पी लेता है। तभी यहाँ पर क्वीन की बेटी उसे लेकर आती है और लिन के केबिन में बंद कर देती है। क्वीन कहती है कि तुम ये क्या कर रही हो, गेट खोलो, लेकिन तभी वहाँ पर लिन आकर उसे पकड़ लेता है। लेकिन क्वीन उसे खुद से दूर रहने के लिए कहती है। इसी चक्कर में वो लोग सोफे पर गिर जाते हैं और उनके बीच किस हो जाती है। नशे में होने की वजह से लिन उसे और भी किस करने की कोशिश करता है, लेकिन क्वीन उसे एक चांटा मार देती है और दूर हो जाती है और अपनी बेटी को डांटते हुए कहती है कि गेट खोलो वरना मैं तुम्हें आज अपने साथ घर लेकर नहीं जाऊंगी। तो उसकी बेटी गेट खोल देती है और क्वीन उसे लेकर जाने लगती है, लेकिन उन्हें सी देख लेती है और उसे पता चल जाता है कि क्वीन की एक बेटी भी है। जिसके बाद वो लिन के पास आती है, लेकिन लिन उसे वहाँ से जाने के लिए कहता है। तभी यहाँ पर असिस्टेंट भी आ जाता है और सी को जाने के लिए कहता है, लेकिन सी तो सुन ही नहीं रही होती। तो लिन कहता है कि अगर तुम अभी के अभी यहाँ से नहीं गई तो मैं तुम्हारी फैमिली के साथ सारे कॉन्ट्रैक्ट कैंसिल कर दूंगा। जो सुनकर सी मजबूरन वहाँ से चली जाती है। जिसके बाद असिस्टेंट उसे संभालता है, उसके लिए डॉक्टर को बुलवाता है। डॉक्टर उसका इलाज करने के बाद कहता है कि तुम्हें मेरी क्या ज़रूरत थी, तुम्हें तो तुम्हारी फियांसी भी संभाल सकती थी, तो तुमने मुझे क्यों बुलाया। लिन उससे कहता है कि वो मेरी फियांसी नहीं है, मैंने उससे एंगेजमेंट तोड़ दी है क्योंकि ऑलरेडी मेरी एक बेटी भी है, लेकिन उसकी मॉम को संभालना थोड़ा मुश्किल हो रहा है। हालांकि मेरी डॉटर काफ़ी स्मार्ट है। जो सुनकर डॉक्टर बहुत ही Shocked हो जाता है कि मिस्टर लिन की एक बेटी भी है। इधर क्वीन अपनी बेटी के साथ होती है जिससे कि वो काफ़ी नाराज़ थी, तो उसकी बेटी उसे मनाने लगती है। क्वीन उससे कहती है कि वो तुम्हारे डैड नहीं है, आगे से ऐसी गलती मत करना। तो वो पूछने लगती है कि तो फिर मेरे डैड कौन है, तो क्वीन उसे कुछ भी नहीं कह पाती। तभी क्वीन के पास उसके डैड की कॉल आती है जो कि उसे घर पर बुलाते हैं। इधर घर पर सी अपने पेरेंट्स से कह रही होती है कि आज फिर से क्वीन ने मेरा सारा प्लान ख़राब कर दिया और उसकी एक बेटी भी है। जो जानकर मॉम डैड को बहुत ही गुस्सा आता है। तभी यहाँ पर क्वीन भी पहुँच जाती है तो उसके डैड गुस्से में उस पर हाथ उठाने लगते हैं, लेकिन क्वीन उनके हाथ को रोक देती है और कहती है कि मुझ पर हाथ उठाने की कोशिश भी मत करना। उसकी बेटी पूछने लगती है कि क्या ये मेरे ग्रैंडफादर हैं। क्वीन कहती है कि नहीं, तुम्हारे ग्रैंडफादर तो मर चुके हैं। तभी सी उसकी बेटी के बारे में भला बुरा कहने लगती है, तो क्वीन उसे एक चांटा लगा देती है और कहती कि मेरी बेटी के बारे में कुछ भी मत कहना वरना मैं तुम्हारा मुंह तोड़ दूंगी। लेकिन सी गुस्से में उसकी बेटी को ही धक्का दे देती है, जिससे कि क्वीन को और भी ज़्यादा गुस्सा आता है और उसे मारने के लिए कुछ उठा लेती है। लेकिन उसके डैड उसे रोकते हुए कहते हैं कि अगर तुमने सी को कुछ भी किया तो मैं तुम्हारी मॉम के एसेट्स तुम्हें नहीं दूंगा। जो सुनकर क्वीन रुक जाती है, जिसके बाद सी उससे कहती है कि अच्छा होगा कि तुम लिन की कंपनी से रिज़ाइन कर दो, वरना तुम्हें तुम्हारी मॉम के एसेट्स नहीं मिलेंगे। तभी क्वीन की बेटी अपने डैड को कॉल कर देती है, जिससे कि लिन उनकी सारी बातें सुनने लगता है। क्वीन सोचती है कि आखिर ये ऐसा क्यों चाहती है कि मैं मिस्टर लिन की कंपनी छोड़ दूँ। तो वो सी से पूछती है, तो सी कहती है क्योंकि वो मेरा फियांसे है। क्वीन कहती है लेकिन वो तो एंगेजमेंट तोड़ चुका है, तुम उसका नाम लेकर कितना झूठ बोलोगी। सी कहती है कि अगर तुम्हें अपनी मॉम के एसेट चाहिए तो चुपचाप रिज़ाइन कर दो।
क्वीन कहती है ठीक है मैं रिज़ाइन कर दूंगी, लेकिन मुझे एसेट्स के साथ साथ अपनी मॉम की कंपनी भी चाहिए। सी कहती है कि ठीक है मैं तुम्हारी मॉम की कंपनी के ट्वेंटी परसेंट शेयर तुम्हें दे दूंगी, लेकिन इसके बदले तुम्हें रिज़ाइन करना होगा। उसके पेरेंट्स उसे रोकने की कोशिश करते हैं, लेकिन सी नहीं रुकती है और लॉयर को कॉल कर देती है पेपर्स बनवाने के लिए। जो देखकर क्वीन सोचने लगती है कि अचानक से मिस्टर लिन इसके लिए इतने इंपॉर्टेंट कैसे हो गए। खैर जो भी हो वो मेरे बड़ा काम आ रहे हैं। क्वीन उससे कहती है कि मुझे बड़ा ही अजीब लग रहा है कि तुम इतनी आसानी से मेरी शर्तों को मानने के लिए तैयार हो गई हो। सी कहती है कि मैं बस चाहती हूँ कि तुम मिस्टर लिन से दूर रहो। क्वीन कहती है कि तुम इतना डर क्यों रही हो, अगर मैं मिस्टर लिन के करीब रहूँगी तो क्या हो जाएगा, क्या तुम मुझसे इतना ज़्यादा प्यार करती हो। सी कहती है कि वो तुम्हें कभी पसंद नहीं करेगा क्योंकि मैं उसके साथ कई सालों से हूँ। जो सुनकर क्वीन को डाउट होता है कि ये इतने सालों से लिन को कैसे जानती है, कहीं ऐसा तो नहीं कि लिन ही वो बंदा हो जिसके साथ मैंने नाइट स्पेंड की थी। इधर लिन कार में होता है जिसने उनकी सारी बातें सुन ली होती है। असिस्टेंट कहने लगता है कि मैडम सी उनसे थोड़ी ही तो बातें कर रही है, वो इस चीज़ का ज़्यादा फ़ायदा नहीं उठाएगी। लिन कहता है कि क्वीन अपनी कंपनी के शेयर चाहती है और साथ में अपनी मॉम के असेट्स भी, ये कोई छोटी बात नहीं है। जो सुनकर असिस्टेंट चुप हो जाता है। लिन उसे कहता है कि तुम्हारी इस महीने की सैलरी काट ली जाएगी क्योंकि तुम बहुत ज़्यादा बोलने लगे हो। इधर पेपर बन के आ चुके थे और ट्वेंटी परसेंट शेयर क्वीन के नाम हो जाते हैं। तो उसके पेरेंट्स कहने लगते हैं कि अब जल्दी से रिज़ाइन कर दो। क्वीन कहती है कि मुझे अपनी मॉम के असेट्स चाहिए। उसके डैड कहते हैं कि पहले रिज़ाइन दो, उसके बाद ही तुम्हें तुम्हारी मॉम के असेट्स मिलेंगे क्योंकि ट्वेंटी परसेंट शेयर तो हमने तुम्हें दे ही दिए हैं। इसलिए क्वीन रिज़ाइन करने के लिए कॉल करने लगती है, लेकिन तभी वहाँ पर लेना आ जाता है और कहता है कि कॉल करने की ज़रूरत नहीं है, मैं यहाँ पर खुद आ गया हूँ। उसे देखकर सी उससे चिपकने लगती है और कहती कि आप मुझसे मिलने आए हैं ना। तभी क्वीन की बेटी लिन को फिर से डेड कहने लगती है तो उसे गोद में उठा लेता है। सी कहती है कि ये आपकी बेटी नहीं है। लिन उसे कहता है कि ये मेरी ही बेटी है, तो तुम्हें ज़्यादा बोलने की ज़रूरत नहीं है। जो सुनकर क्वीन बहुत Shocked होती है। असिस्टेंट सभी को डीएनए टेस्ट की रिपोर्ट दिखाने लगता है, जिसे देखकर सभी लोग बहुत ही Shocked होते हैं। जिसके बाद लिन कहता है कि इसे इसकी मॉम के असेट दे दो, लेकिन उसके डैड तो देने को तैयार नहीं हो रहे थे। तो लिन के कार्ड ज़बरदस्ती क्वीन की मॉम के असेट निकाल कर ले आते हैं और क्वीन को दे देते हैं। सी कहने लगती है कि ये आपकी बेटी नहीं है, ये झूठ बोल रही है, उस दिन होटल रूम में मैं थी आपके साथ। लेकिन लिन उसे इग्नोर कर देता है और अपनी बेटी को लेकर चले जाता है। घर के बाहर आकर लिन अपनी बेटी को लेकर जाने लगता है तो क्वीन उनसे कहती है कि आपको कोई गलतफहमी हुई है, ये आपकी बेटी नहीं है, लेकिन आपने मेरी मदद की है इसलिए मैं आपको thanks कहना चाहती हूँ, लेकिन प्लीज़ आप मेरी बेटी को छोड़ दो। जो सुनकर लिन कहने लगता है कि तुम ये कहना चाहती हो कि मेरे हॉस्पिटल की रिपोर्ट गलत है, उस टेस्ट को मेरे ही हॉस्पिटल में किया गया है जो कि बिल्कुल सही है, ये मेरी ही बेटी है, इसलिए तुम भी मेरे साथ चलो, मैं दोबारा नहीं कहूँगा। और अपनी बेटी को लेकर जाने लगता है तो क्वीन को भी जाना पड़ता है। वो लोग कार में होते हैं जहाँ पर उनकी बेटी कहती है कि मैं चाहती हूँ कि आप दोनों मुझे एक साथ किस करो। जैसे ही वो लोग उसे किस करने के लिए जाते हैं वो दूर हट जाती है, जिसकी वजह से उन दोनों के बीच में ही किस हो जाती है। क्वीन तो अपनी बेटी पर गुस्सा कर रही होती है, लेकिन लिन तो काफ़ी ज़्यादा खुश हो रहा होता है। जिसके बाद लिन उससे पूछता है कि तुम्हारा घर कहाँ है, तो क्वीन उसे अपने घर का एड्रेस तो बता देती है, लेकिन काफ़ी टेंशन में होती है।
क्योंकि उसने लिन को अभी तक बाकी चार बच्चों के बारे में नहीं बताया था और वो इस बात को छुपा कर रखना चाहती है। लेकिन जब वो लोग घर जाते हैं तो लिन उसके घर जाने की बात कहता है तो क्वीन जानबूझकर दूसरे ही अपार्टमेंट को खोलने लगती है और कहती है कि दरवाज़ा खुल नहीं रहा है, ऐसा कीजिए आप जाइए, आप बाद में आ जाना। लेकिन लिन को लगता है कि ज़रूरी है मुझसे कुछ छुपा रही है, तो कहता है कि तुम टेंशन मत लो, मेरे पास काफ़ी टाइम है, इसलिए मैं वेट कर सकता हूँ। और अपने असिस्टेंट से कहता है कि अगर दरवाज़ा नहीं खुलेगा तो हम लोग इसे तोड़ देंगे। क्वीन कहती है कि ऐसा मत कीजिए, मैं फिर से ट्राई करती हूँ। लेकिन गेट खुलेगा कैसे, वो तो किसी और के ही गेट को खोल रही होती है। लेकिन उसका एक बेटा अपने घर का गेट खोल के बाहर आ जाता है और उसे मॉम कहने लगता है, जो देखकर लिन तो बहुत Shocked होता है कि उसका एक बेटा भी है। घर के अंदर आने के बाद लिन क्वीन पर गुस्सा कर रहा होता है कि तुमने मुझसे ये सीक्रेट छुपाया, मैं तुम्हें नहीं छोड़ूंगा। क्वीन कहती है कि इसमें मेरी कोई गलती नहीं है, मैं भी विक्टिम थी, मुझे भी कुछ नहीं पता था। लिन कहता है कि ठीक है, मैं तुम्हें पैसे देता हूँ, तुम मुझे मेरे दोनों बच्चे वापस कर दो। जो सुनकर क्वीन को तो बहुत ही गुस्सा आता है कि मैंने मेरे बच्चों को जन्म दिया है और इतने सालों तक पाला है, मैं ऐसे कैसे आपको मेरे बच्चे दे दूँ और आप मेरे बच्चों को मुझसे छीन नहीं सकते हैं। ये बोलकर उसे ज़बरदस्ती घर से बाहर निकाल देती है और उसकी कोई भी बात नहीं सुन रही होती। लिन अपने असिस्टेंट से कहता है कि ये तो मेरी कोई बात ही नहीं सुन रही है। असिस्टेंट कहता है कि आपको उनसे पैसों से नहीं बल्कि प्यार से बात करना चाहिए, उन्हें प्यार की ज़रूरत है, उन्हें भी और उनके बच्चों को भी। लेकिन आप हो कि इस बात को समझ ही नहीं रहे हो। इधर क्वीन अपने बच्चों को समझाती है कि आगे से उन्हें डैडी मत कहना, वो तुम्हारे डैड नहीं है। लेकिन बच्चे कहते हैं कि मॉम आप कब तक हमें पागल बनाएगी, हम जानते हैं कि वही हमारे डैड हैं। क्वीन कहती कि अच्छा, और उनके साथ मस्ती करने लगती है। इधर लिन घर पर होता है जहाँ पर उसके ग्रैंडपा आ जाते हैं और उससे बच्चे के बारे में पूछते हैं। तो लिन पूछता है कि आपको किसने बताया। उसे अपने असिस्टेंट पर शक होता है, लेकिन असिस्टेंट तो चुपचाप वहाँ से निकल लेता है। ग्रैंडपा कहते हैं कि पहले तो तुम मुझे ये बताओ कि तुम अपनी बच्ची को घर पर क्यों नहीं लेकर आए। लिन बताता है कि एक बच्ची नहीं है बल्कि दो बच्चे हैं। जो सुनकर तो ग्रैंडपा और भी ज़्यादा खुश हो जाते हैं और उनसे मिलने की ज़िद करने लगते हैं और कहते हैं कि तुम उसे पैसे दे दो, वो मान जाएगी। लिन कहता है कि वो पैसों से नहीं मान रही है, मैंने ये कोशिश पहले ही कर ली है, इतने सालों से बच्चे उसी के साथ हैं, तो फिलहाल तो हम कुछ नहीं कर सकते, हमें थोड़ा वेट करके सोचना होगा। और वो ग्रैंडपा से पूछता है कि आपको इसके बारे में किसने बताया था। तो ग्रैंडपा उसे बता देते हैं कि मुझे इस बारे में कॉल करके सी ने बताया था और उसके साथ तुम्हारा क्या चल रहा है। लिन कहता है कि वो लड़की बहुत ही गड़बड़ कर रही है, उसे तो मैं बाद में देख लूँगा, लेकिन आप कोई प्रॉब्लम क्रिएट मत करना, फिलहाल आप आराम करो। ये बोलकर वहाँ से चला जाता है। लेकिन ग्रैंडपा को तो अपने पोता पोती से मिलने की बहुत ही जल्दी थी, इसलिए वो अपने ही बंदे को काम पर लगा देते हैं। नेक्स्ट डे हम क्वीन को देखते हैं जो कि ऑफिस जाने के लिए बिल्कुल भी खुश नहीं होती है, लेकिन ऑफिस जाना उसकी मजबूरी होती है क्योंकि उसने तो कॉन्ट्रैक्ट साइन कर रखा है। जैसे ही वो रूम से बाहर निकलती है तो देखती है कि उसके सारे बच्चे उसका सारा सामान लेकर खड़े हैं और उसे अच्छे से रेडी होने के लिए कहते हैं। जिसके बाद क्वीन रेडी हो जाती है और अपने बच्चों से कहती है कि फैंग अंकल के साथ अच्छे से स्कूल चले जाना और कोई भी गड़बड़ मत करना। लेकिन बच्चों को तो अपने डैड से मिलने की पड़ी थी। जब फैंग बच्चों को स्कूल छोड़कर आता है तो उनमें से एक बच्चा स्कूल के अंदर ही नहीं जाता और अपने डैड के ऑफिस को ढूंढने लगता है। इसी बीच कार में ग्रैंडफादर होते हैं जो कि क्वीन की फ़ोटोज़ देख रहे होते हैं।
और कहते हैं कि जल्दी से मेरे ग्रैंडसन के बारे में भी पता लगाओ। लेकिन तभी वो बच्चा उनकी कार के सामने आ जाता है और उसका एक्सीडेंट हो जाता है। ग्रैंडपा अपने गार्ड के साथ जल्दी से उसे हॉस्पिटल लेकर आते हैं और उसका ट्रीटमेंट करवाते हैं। ग्रैंडपा अपने गार्ड से कहते हैं कि इसके पेरेंट्स को ढूंढो। तभी डॉक्टर और गार्ड दोनों ही कहने लगते हैं कि ये कुछ कुछ लिन जैसा नहीं दिखता। ग्रैंडपा भी उसे ध्यान से देखने लगते हैं और सोचते हैं कि कहीं यही तो मेरा पोता नहीं, इसलिए वो गार्ड से इस बारे में पता लगाने के लिए कहते हैं। इधर लिन ऑफिस में काम कर रहा होता है, तभी उसके पास हॉस्पिटल से कॉल आती है कि उनके बेटे का एक्सीडेंट हो गया है। तो लिन हॉस्पिटल के लिए निकलने लगता है। ऐसे ही इधर क्वीन के पास भी कॉल आता है, तो क्वीन जाकर टैक्सी का वेट कर रही होती है। तभी वहाँ पर लिन आ जाता है और कहता है कि क्या तुम्हें कहीं जाना है। पहले तो वो लिन से छिप रही होती है, लेकिन उसे समझ में आती है कि मुझे तो जल्दी से हॉस्पिटल पहुँचना है। तो फिर वो लिन से कहती है कि प्लीज़ मुझे लिफ्ट दे दो। लिन कहता है कल तो तुमने मुझे अपने घर से निकाल दिया था, अब तुम्हारा एटीट्यूड कहाँ गया। लेकिन क्वीन तो ज़बरदस्ती उसके कार में बैठ जाती है। लिन उससे कहता है कि तुम्हें घर जाना है क्या, लेकिन क्वीन कहती है कि मुझे तो हॉस्पिटल जाना है। जो सुनकर लिन पूछता है कि तुम हॉस्पिटल क्यों जा रही हो। क्वीन कहती है क्योंकि मेरे लेफ्ट साइड के दांत में दर्द है, लेकिन उसने अपना हाथ तो राइट साइड रखा होता है। तो लिन उससे कहता है कि तुम झूठ बोल रही हो, देखो तुम्हारा हाथ तो राइट साइड है। क्वीन कहती है कि मुझे दोनों साइड दर्द हो रहा है, आपको उससे क्या। तभी असिस्टेंट जानबूझकर कार को टर्न करता है, जिससे कि उन दोनों के बीच में किस हो जाती है। लेकिन इस बात पर क्वीन लिन पर ही गुस्सा करने लगती है और उसे मारने की कोशिश करती है, लेकिन लिन उसके हाथ को पकड़ लेता है। असिस्टेंट फिर से वही हरकत करता है, जिससे कि उन दोनों के बीच में फिर से किस हो जाती है। लिन कहता है कि अब किसकी गलती है, अब किसे डांटोगी तुम। असिस्टेंट तो मन ही मन खुश हो रहा होता है कि बॉस इस चीज़ से बहुत ही खुश हो जाएंगे और मेरी सैलरी डबल कर देंगे। क्वीन कहती है कि तुम्हारे असिस्टेंट को ड्राइव करना ही नहीं आता, इसी की गलती है। लिन कहता है कि तुमने बिल्कुल सही कहा, अब मैं इसकी सैलरी कट कर दूंगा, जिससे कि बेचारे का मुंह ही उतर जाता है। जिसके बाद वो दोनों हॉस्पिटल पहुंच जाते हैं। क्वीन के जाने के बाद लिन असिस्टेंट से कहने लगता है कि आज तुमने बहुत अच्छा काम किया है, इसलिए मैं तुम्हें डबल बोनस दूंगा। जो सुनकर असिस्टेंट तो बहुत ही खुश हो जाता है। हॉस्पिटल में क्वीन जल्दी से रिसेप्शन पर जाकर अपने बेटे के रूम के बारे में पता करती है। पीछे पीछे लिन भी आकर अपने बेटे का रूम नंबर पूछता है। इधर हम रूम में देखते हैं जहाँ पर ग्रैंडपा फेंग से पूछते हैं कि क्या ये तुम्हारा बेटा है। फेंग कहता है कि ये मेरा बेटा नहीं है, लेकिन इसकी मॉम से मैं प्यार करता हूँ और जल्दी शादी करने की सोच रहा हूँ। तभी वहाँ पर क्वीन आ जाती है और फेंग की सारी बातें सुन लेती है। फिर वो अंदर आकर अपने बेटे को देखने लगती है, लेकिन ग्रैंडपा ने उसका फेस नहीं देखा होता तो वो फेंग की तारीफ़ करने लगते हैं कि तुम बहुत ही अच्छा काम कर रहे हो जो एक ऐसी लड़की से शादी करने जा रहे हो जिसका ऑलरेडी बेटा भी है। लेकिन जैसे ही वो क्वीन का फेस देख लेते हैं तो उसे तुरंत ही पहचान लेते हैं और सोचते हैं कि इसे तो मेरे पोते की वाइफ बनना चाहिए, इससे फेंग शादी नहीं कर सकता। इसलिए वो तुरंत ही फेंग से शादी करने के लिए मना करने लगते हैं, क्योंकि वो अच्छे से समझ गए थे कि ये तो लिन का बेटा है। क्वीन कहने लगती है कि मैं अपने बेटे को लेकर जा रही हूँ, तो ग्रैंडपा कहते हैं कि मैं इसे एक बार हग करना चाहता हूँ और उसे हग करने लगते हैं और कहते हैं कि तुम मुझे ग्रैंडपा कहो।
तभी वहाँ पर लिन आ जाता है, जिसे देखकर क्वीन Shocked हो जाती है और कहती है कि आप मेरा पीछा करते हुए यहाँ तक कैसे आ गए। यहाँ पर जब लिन अपने बेटे को देखने लगता है तो क्वीन बहुत ही डर जाती है कि कहीं इन्हें पता ना चल जाए कि ये इनका दूसरा बेटा है, इसलिए वो अपने बेटे को चुप रहने के लिए कहती है और तुरंत ही उसे लेकर वहाँ से निकल लेती है। उसके पीछे फैंग भी चला जाता है तो ग्रैंडपा लिन को उन्हें रोकने के लिए कहते हैं, लेकिन लिन कहता है कि वो अभी नहीं रुकेगी ग्रैंडपा, मैं उससे बाद में बात कर लूँगा। ग्रैंडपा उसे डांटने लगते हैं कि तुम्हें पता नहीं है वो फैंग क्वीन से शादी करने की सोच रहा है, तुम्हें उसे अपने घर लाना चाहिए, वो तुम्हारी वाइफ बनना चाहिए। जो सुनकर लिन को थोड़ा अजीब लगता है। ग्रैंडपा कहने लगते हैं कि ये देखो बच्चा अपना आईडी कार्ड तो यहीं पर भूल गया, जाकर उसे देखकर आओ। आईडी कार्ड पर दूसरा नाम देखकर लिन को डाउट होता है कि कहीं ये मेरा दूसरा बच्चा तो नहीं है और क्वीन ने मुझे इसके बारे में भी नहीं बताया है। इधर हॉस्पिटल के बाहर फैंग क्वीन को रोकता है और पूछता है कि ये सब कुछ क्या चल रहा था। क्वीन उसे बता देती है कि मेरे बच्चों का फादर और कोई नहीं बल्कि मिस्टर लिन है, और कहती है कि मैं जानती हूँ कि तुमने मेरी आज तक बहुत हेल्प की है, लेकिन अब मैं चाहती हूँ कि तुम मुझसे दूर रहो। फैंग पूछता है कि लेकिन क्यों? वो कहती है क्योंकि तुम मुझसे ज़्यादा अच्छी लड़की डिज़र्व करते हो। ये बोलकर चली जाती है, लेकिन फैंग को तो वही चाहिए थी। जिसके बाद क्वीन अपने बेटे को लेकर घर आ जाती है, पीछे पीछे लिन भी आ जाता है। जैसे ही वो गेट खोलती है लिन उसे पकड़ लेता है और कहता है कि तुम मुझसे कुछ छुपा रही हो, मुझे लगता है कि हमारे दो नहीं बल्कि तीन बच्चे हैं। क्वीन कहती है कि नहीं दो ही बच्चे हैं, तो लिन उसे आईडी कार्ड दिखाने लगता है। तो फिर क्वीन कुछ भी नहीं कह पाती। लिन कहता है कि तुमने मुझसे बहुत कुछ छुपा लिया है, अब तुम मुझसे कुछ भी नहीं छुपाओगी और मैं चाहता हूँ कि मेरे बच्चे मेरे घर में आकर मेरे साथ रहे। लेकिन क्वीन मना करती है और कहती है कि मैंने उन्हें इतने सालों तक पाला है, आपको पता ही क्या है, जब मैं उन्हें जन्म दे रही थी तो मरने वाली थी और आप तो उस टाइम पर मेरे साथ थे ही नहीं, और अब आप मेरे से मेरे बच्चों को छीनना चाहते हो, ऐसा मैं कभी नहीं होने दूंगी। और उसे बहुत कुछ सुनाने लगती है। लिन कहता है कि उस टाइम पर मुझे पता नहीं था, वरना मैं ज़रूर तुम्हारे साथ होता, लेकिन अब मैं उन्हें ही नहीं बल्कि तुम्हें भी एक्सेप्ट करना चाहता हूँ। क्वीन कहती है कि आपको मुझ पर कोई भी एहसान करने की ज़रूरत नहीं है, और बहुत कुछ बोले जा रही थी तो लिन उसे किस कर देता है, जिससे कि वो चुप हो जाती है। लिन कहता है कि मैं तुम पर कोई एहसान नहीं कर रहा हूँ, बस चाहता हूँ कि मेरे बच्चों को पूरा परिवार मिले, क्या तुम ऐसा नहीं चाहती हो? जो सुनकर क्वीन को भी रियलाइज़ होता है कि उसके बच्चे अपने डैड को कितना मिस करते हैं। लिन कहता है कि मेरे ग्रैंडपा भी बच्चों के साथ रहना चाहते हैं, इसलिए मैं चाहता हूँ कि तुम बच्चों को लेकर घर आ जाओ। लेकिन क्वीन कहती है कि बच्चे आपके पास आ जाएंगे लेकिन मैं आपके पास नहीं आऊँगी। तो लिन कहता है कि ठीक है और वहाँ से चला जाता है। क्वीन डिसाइड करती है कि वो लिन के घर पर सिर्फ तीन बच्चों को ही भेजेगी, जिसके बारे में लिन को पता है, बाकी दो बच्चों के बारे में उसे नहीं बताएगी। इसलिए वो रात को खुद ही तीनों बच्चों को लिन के यहाँ छोड़ने जाती है और उनसे कहती है कि अगर डैड के घर कोई भी परेशानी हो तो तुरंत ही अपनी मॉम को बता देना। लेकिन जैसे ही बच्चे अपने डैड को देखते हैं तो जाकर उसे हग करने लगते हैं, जो देखकर क्वीन को तो बहुत ही जेलेसी होती है और कहती है कि इतने सालों से तो मेरे साथ रह रहे हैं और देखो अब अपने डैडी को कितना प्यार कर रहे हैं। क्वीन अपने बच्चों को छोड़कर जाने लगती है। लिन उसे रोकता है लेकिन वो नहीं रुकती। जिसके बाद तीनों बच्चे अपने ग्रैंडपा के साथ टाइम स्पेंड कर रहे होते हैं, लेकिन लिन के दिमाग में तो क्वीन ही चल रही होती है, वो उसी के बारे में सोच रहा होता है।
ग्रैंडपा बच्चों से काफ़ी सारी बातें करते हैं, फिर उन्हें रूम में भेज देते हैं जहाँ पर बहुत सारे टॉयस होते हैं। जिसके बाद वो लिन से पूछते हैं कि तुम अपनी वाइफ को कब घर लाओगे, उसे भी तुम्हें घर लाना चाहिए। लिन कहता है कि वो इतनी आसानी से नहीं मान रही है। तो ग्रैंडपा उसे समझाते हैं कि उसे प्यार से मनाओ, मैं नहीं चाहता कि वो फैंग से शादी कर ले। तो लिन इस बारे में सोचने लगता है। इधर क्वीन अपने बाकी दो बच्चों के साथ होती है और उन्हें सॉरी कह रही होती है कि मैं तुम्हें वहाँ पर नहीं लेकर जा सकती, क्योंकि मुझे तो डर है कि वो तीनों भी वहाँ पर परेशानी हो रहे होंगे। शायद उन्हें कोई अच्छे से खाने के लिए नहीं दे रहा होगा और ना ही गेम्स खेलने के लिए दे रहा होगा, और उनके लिए नाइट सूट भी नहीं होंगे, वो तो वहाँ पर जेल की तरह बंद होंगे। लेकिन इधर तो बच्चों को बहुत ही अच्छा खाना दिया जाता है, बहुत सारे टॉयज़ भी दिए जाते हैं और उनके लिए नाइट सूट भी लेकर आते हैं। ये सब कुछ देखकर बच्चे बहुत ही खुश होते हैं और कहते हैं कि हमारे डैडी तो वर्ल्ड के बेस्ट डैडी हैं। ये सब कुछ लिन वीडियो शूट कर लेता है और क्वीन के पास सेंड कर देता है, जो देखकर क्वीन तो बहुत ही जल भुन जाती है कि इनको देखो एक ही दिन में अपने डैडी के हो गए और मुझे भूल गए। नेक्स्ट मॉर्निंग क्वीन अपने बच्चों को जल्दी से ब्रेकफास्ट करवाती है और उन्हें स्कूल छोड़ने जाने लगती है और लिन भी उन तीनों बच्चों को स्कूल छोड़ने के लिए आता है। क्वीन जब स्कूल में बच्चों को छोड़ती है तो टीचर उनके साथ अच्छे से बिहेव नहीं करती है, वो सोचती है कि ये तो बिना बाप के बच्चे हैं। इधर से ग्रैंडपा से मिलने के लिए आती है, लेकिन गार्ड उसे अंदर नहीं जाने दे रहा होता तो वो उसे थप्पड़ लगा देती है और अपनी आंखों में दवाई डालती है जिससे कि आंसू आने लगते हैं और रोते हुए अंदर चली जाती है। इधर स्कूल में बच्चों की फाइटिंग हो जाती है दूसरे दो बच्चों के साथ, जिस वजह से वो पांचों ही मिलकर उन दोनों से फाइट करने लगते हैं। इधर ऑफिस में लिन जब लिफ्ट से जा रहा होता है तो उस लिफ्ट को रोकने के लिए क्वीन आ जाती है, लेकिन जब वो देखती है कि लिफ्ट के अंदर लिन है तो वहाँ से भागने लगती है। लेकिन लिन उसका हाथ पकड़ के रोकने की कोशिश करता है, लेकिन उसके हाथ में सिर्फ क्वीन का बैग रह जाता है। लिन अपने असिस्टेंट से कहने लगता है कि क्या मैं इतना डरावना दिखता हूँ जो मुझे देखकर ही भाग जाती है। असिस्टेंट कहता है कि बॉस आपको आपके फेस पर थोड़ी स्माइल रखनी चाहिए, आप स्माइल नहीं करते ना, इसीलिए शायद मैडम आपसे दूर भाग रही है। इसलिए लिन अपने कैबिन में जाकर स्माइल करने की बहुत कोशिश करता है लेकिन नहीं कर पाता। जिसके बाद लिन क्वीन के बैग को वापस देने जाने लगता है, लेकिन तभी वहाँ पर फैंग उससे मिलने के लिए आ जाता है और कहता है कि अच्छा होगा कि तुम क्वीन से और उसके बच्चों से दूर रहो, क्योंकि मैं क्वीन से प्यार करता हूँ और इतनी आसानी से हार नहीं मानने वाला। लिन कहता है कि शायद तुम भूल रहे हो कि वो मेरे बच्चों की माँ है, इसलिए मैं उससे दूर कैसे रह सकता हूँ, इसलिए बेटर होगा कि तुम ही उसे भूल जाओ क्योंकि वो तो मेरी ही वाइफ बनेगी। जिसके बाद लंच टाइम हो जाता है, क्वीन अपना बैग देखने लगती है तो उसे याद आता है कि वो तो मिस्टर लिन के पास ही रह गया है। तभी वहाँ पर फैंग उसके लिए लंच लेकर आ जाता है। क्वीन उससे कहती है कि तुम्हें ये सब कुछ करने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि मेरे और तुम्हारे बीच में कुछ नहीं हो सकता है। लेकिन फैंग कहता है कि मैं इतनी आसानी से हार नहीं मानूंगा। फैंग उससे बच्चों के बारे में पूछता है तो क्वीन बताती है कि वो तो अपने फादर के साथ रह रहे हैं। तभी वहाँ पर लिन भी आ जाता है और क्वीन को उसका बैग देता है। ये देखकर फैंग पूछता है कि क्या तुम दोनों साथ में रह रहे हो। क्वीन मना करने वाली होती है लेकिन उससे पहले लिन हाँ बोल देता है, जो सुनकर फैंग को समझ में आ जाता है कि अब उसकी दाल नहीं गलने वाली, इसलिए वहाँ से चुपचाप निकल लेता है। क्वीन लिन से कहती है कि आपने उससे झूठ क्यों कहा। लिन कहता है कि मैंने कोई झूठ नहीं कहा है, हम दोनों साथ ही हैं और आज नहीं तो कल तुम मेरे साथ ही रहोगी।
लेकिन क्वीन तो उन्हें खुद से दूर रहने के लिए कहती है, लेकिन लिन उसके और भी क्लोज जाने लगता है और कहता है कि मैं सच कह रहा हूँ, मैं तुम्हें लाइक करने लगा हूँ और तुम्हें इम्प्रेस करना चाहता हूँ। और उसके साथ थोड़ी लवी डबी बातें करके वहाँ से चला जाता है। जिसके बाद क्वीन अपने बच्चे को रिसीव करने के लिए स्कूल जाती है, जहाँ पर उसे झगड़े के बारे में पता चलता है। क्वीन उन दूसरे बच्चों की माँ से कहने लगती है कि आपके बच्चों को मेरे बच्चों को सॉरी कहना चाहिए क्योंकि उन्होंने मेरे बच्चों को मारा है। लेकिन यहाँ पर टीचर और वो लेडी तो उस पर ही चढ़ रही होती है कि इनके तो फादर भी नहीं है और तुम चाहती हो कि मैं इनसे माफ़ी मांगूँ। जो सुनकर क्वीन तो उसे चाटा लगा देती है और कहती है कि खबरदार जो मेरे बच्चों के बारे में ऐसा बोला। उन दोनों के बीच में आर्गूमेंट कुछ ज़्यादा ही बढ़ जाता है तो क्वीन की बेटी तुरंत ही अपने डैड को कॉल करके इस बारे में बता देती है। तो लिन वहाँ पर टाइम पर पहुँच जाता है और कहता है ये सब कुछ क्या चल रहा है। लेकिन वो लेडी लिन को नहीं पहचान पाती और उसकी भी इंसल्ट करने लगती है और उनके बच्चों की भी। जैसे ही सारे बच्चे लिन को डैडी कहते हैं तो उसे तो बहुत ही बड़ा झटका लगता है, क्योंकि वहाँ पे तीन नहीं बल्कि पांच बच्चे होते हैं। क्वीन वहाँ से खिसकने की कोशिश करती है तो लिन उसे रोककर पूछता है कि ये सारे बच्चे मेरे ही हैं। क्वीन कहती है कि हाँ, ये पांचों बच्चे आपके ही हैं। जिसके बाद लिन उस लेडी से कहता है कि तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई मेरे बच्चों और मेरी वुमन को बुली करने की। लेकिन वो तो अभी भी उनकी इंसल्ट ही किए जा रही थी और कहती है कि मैं अभी अपने हस्बैंड को बुलाती हूँ, तुम जानते ही क्या हो मेरे और मेरे हस्बैंड के बारे में। लिन कहता है कि बुलाओ उसे, मैं भी तो देखूँ कौन है तुम्हारा हस्बैंड। जिसके बाद लिन अपने बच्चों का ध्यान रखने लगता है। तभी उस लेडी का हस्बैंड आ जाता है और शोर शराबा करने लगता है। लेकिन जैसे ही वो लिन को देखता है तो बहुत ही डर जाता है और नीचे पर बैठकर उससे माफ़ी मांगने लगता है। साथ ही अपनी वाइफ को भी माफ़ी मांगने के लिए कहता है कि तुम्हें नहीं पता कि ये हमारे बॉस हैं। लिन कहता है कि तुम्हारी वाइफ कुछ ज़्यादा ही बोल रही थी, शायद तुम लोगों को कंपनी से बाहर निकालना होगा। लेकिन वो बहुत ही माफ़ी मांगने लगता है और अपनी वाइफ से भी माफ़ी मंगवाता है। तो लिन उन्हें डांट कर वहाँ से चला जाता है। क्वीन जाने लगती है तो लिन उसे रोक लेता है और कहता है कि तुम मुझसे बहुत झूठ बोल चुकी हो, मुझे तुमसे बहुत सारे सवाल करने हैं, उनके जवाब भी चाहिए। इसलिए वो उसे उठा लेता है और वहाँ से ले जाने लगता है। ये सब देखकर बच्चे बहुत ही खुश होते हैं। जिसके बाद लिन क्वीन को अपने घर ले आता है। ग्रैंडपा उसे देखकर कहते हैं कि इसे तो तुम ले आए हो, लेकिन मेरे बच्चे कहाँ पर हैं? लिन कहता है कि बच्चे भी पीछे आ रहे हैं और क्वीन को रूम में लेकर चले जाता है। ग्रैंडपा जब पांच बच्चों को देखते हैं तो बहुत ही Shocked होते हैं, लेकिन असिस्टेंट बताता है कि ये पांचों बच्चे मिस्टर लिन के ही हैं। तो ग्रैंडपा और भी ज़्यादा खुश हो जाते हैं। इधर लिन क्वीन को रूम में लेकर आता है तो क्वीन कहती है कि शायद आप भूल रहे हैं कि हमारे बीच क्या रिश्ता है। लिन कहता है कि तुम मेरे बच्चों की माँ हो और मुझे अच्छे से पता है कि हमारे बीच क्या रिश्ता है। लिन उसके साथ रोमांटिक होने की कोशिश करता है, लेकिन क्वीन उसे किक कर देती है और वहाँ से जाने लगती है। लेकिन लिन उसे पकड़ लेता है और कहता है कि मैंने तुमसे कहा ना कि मैं तुमसे प्यार करता हूँ, तो तुम मुझसे दूर क्यों जा रही हो? और उसे किस करने लगता है, लेकिन क्वीन कुछ भी रिस्पॉन्स नहीं करती है। तो लिन कहता है कि तुम मेरे साथ ऐसा क्यों कर रही हो? क्वीन कहती है कि मैं आपके लिए कुछ भी फील नहीं करती हूँ। लेकिन फिर भी लिन कहता है कि तुम मुझसे एक दिन ज़रूर प्यार करोगी और उसे किस करके वहाँ से चला जाता है। फिर थोड़ी देर बाद क्वीन चुपके से घर से भागने लगती है। लिन दूर से उसे देख रहा होता है। वहाँ पर उसके सारे बच्चे आ जाते हैं और कहते हैं कि आपको मॉम को चेस करना होगा, आपको मॉम को बहुत सारा प्यार करना होगा और साथ ही उन्हें खाना बहुत पसंद है, तो आप उनके लिए अच्छा सा खाना बनाइए।
नेक्स्ट सीन में क्वीन ऑफिस में होती है, जहाँ पर उसकी कलीग उससे कहती है कि हमें मिस्टर वैंग के साथ नया प्रोजेक्ट साइन करना है, लेकिन वो चाहते हैं कि हम उनके साथ गेम खेलें, लेकिन मुझे अकेले जाने में डर लग रहा है, क्या तुम मेरे साथ चलोगी? तो क्वीन मान जाती है, लेकिन वो लड़की इस बारे में किसी और को कॉल करके बताती है, जिसके बाद लिन क्वीन का हाथ पकड़कर उसे अपने केबिन में ले आता है। क्वीन कहती है कि आप ये क्या कर रहे हो, ऑफिस का स्टाफ देखेगा तो क्या सोचेगा। वो कहता है कि मैं अपने बच्चों की माँ से बात कर रहा हूँ, इसमें क्या ही गलत है। और कहता है कि मैंने तुम्हारे लिए आज कुछ सरप्राइज़ प्लान किया है, इसलिए मेरे साथ चलना। लेकिन क्वीन मना कर देती है और कहती है कि मुझे बाहर जाना है, कुछ और काम है। लिन कहता है कि मैं तुम्हें मनाने की कोशिश कर रहा हूँ, लेकिन तुम कुछ ज़्यादा ही भाव नहीं खा रही। लेकिन फिर भी क्वीन उसे रिजेक्ट ही कर रही होती है, तो लिन उसे ज़बरदस्ती किस करके वहाँ से चला जाता है। जिसके बाद क्वीन उस लड़की के साथ मिस्टर वैंग के साथ गेम खेलने के लिए जाती है, लेकिन मिस्टर वैंग के इरादे तो कुछ ठीक नहीं लग रहे होते हैं, लेकिन क्वीन उसे इग्नोर कर देती है, जिसके बाद वो गेम खेलना स्टार्ट करते हैं। लेकिन वो लड़की जानबूझकर इंजर्ड हो जाती है और जाकर बैठ जाती है और क्वीन को उसके साथ गेम खेलने के लिए कहती है। वो लड़की क्वीन के पानी में कुछ मिला देती है। जब वो लोग गेम खेल कर थक जाती है तो वो लड़की वो पानी क्वीन को पिला देती है, जिससे कि क्वीन को नशा चढ़ने लगता है। हम देखते हैं कि लिन भी इसी स्पोर्ट्स क्लब में आया होता है। वो क्वीन को उस आदमी के साथ देख लेता है जो कि उसे ज़बरदस्ती अपने साथ ले जा रहा होता है। क्वीन जाने से मना कर रही होती है तो वो वहीं पर उसके साथ बदतमीज़ी करने लगता है, लेकिन लिन आकर अपनी वाइफ को बचा लेता है और उसे मारने लगता है और उससे कहता है कि मैं तुम्हारी कंपनी के साथ भी सारे कॉन्ट्रैक्ट ख़त्म करता हूँ, जिसे तुमने टच करने की कोशिश की है वो मेरी वाइफ है। और वो क्वीन को अपने साथ रूम में लेकर आ जाता है, लेकिन क्वीन उसे जाने ही नहीं दे रही होती और किस करने लगती है। लेकिन लिन कहता है कि तुम्हारी तबीयत ठीक नहीं है, इसलिए उसे शावर के नीचे खड़ा कर देता है, लेकिन फिर भी वो लिन को खुद से दूर नहीं जाने दे रही होती। लिन कहता है कि तुम्हें पता नहीं है कि तुम क्या कर रही हो, इसलिए मुझे जाने दो। लेकिन क्वीन नहीं जाने दे रही होती तो वो कहता है कि बाद में मुझे ब्लेम मत करना, और दोनों साथ में रोमांटिक टाइम स्पेंड करते हैं। मॉर्निंग में जब क्वीन उठती है तो सोचती है कि ये मैंने क्या कर दिया और चुपचाप वहाँ से निकलने लगती है। लेकिन लिन उसे नहीं जाने देता और कहता है कि तुम्हें मुझे कंपनसेशन देना होगा क्योंकि तुमने मेरा फ़ायदा उठाया है। क्वीन कहती है कि मैं आपको पाँच बच्चे दे तो रही हूँ और आपको क्या चाहिए। लिन कहता है कि ठीक है, लेकिन अगर तुम मुझे ऐसे ही छोड़कर जाओगी तो कल ऑफिस में हमारे बारे में कुछ खबरें उड़ेंगी, उसके बाद मुझे कुछ मत कहना। तो क्वीन उसे डांटने लगती है। नेक्स्ट सीन में ग्रैंडपा के पास क्वीन के कुछ उल्टे सीधे फोटो आते हैं, जिन्हें देखकर उन्हें बहुत ही गुस्सा आता है। नेक्स्ट डे जब क्वीन ऑफिस जाती है तो वहाँ जाकर उस लड़की को ढूंढने लगती है, लेकिन उसे पता चलता है कि वो लड़की तो ऑफिस नहीं आई है। तभी असिस्टेंट आकर क्वीन को बताता है कि आपकी नई डिज़ाइन के ब्लूप्रिंट चोरी हो गए हैं और इससे हमारी कंपनी को बहुत ही नुकसान हो रहा है और सबको लग रहा है कि आपने उसे किसी को सेल कर दिया है। क्वीन कहती है कि मुझे समझ में आ गया है कि ये सब कुछ किसने किया होगा। नेक्स्ट सीन में सी को देखते हैं, जिसके पास कि क्वीन के सारे डिज़ाइन होते हैं और क्वीन के साथ जो कुछ भी हुआ था वो सब कुछ भी सी ने ही करवाया था। सी के पेरेंट्स तो बहुत ही खुश हो रहे होते हैं कि हमारी बेटी ने बड़ा ही अच्छा काम किया है जो ये सारे डिज़ाइंस चुरा लिए हैं, इससे हमें बहुत ही फ़ायदा होगा और इससे क्वीन की जॉब भी चली जाएगी। लेकिन तभी वहाँ पर क्वीन आ जाती है और कहने लगती है कि आप लोगों ने मेरे साथ बहुत कुछ किया है, लेकिन अब मैं कुछ भी बर्दाश्त नहीं करूँगी।
लेकिन सी तो उल्टा उसे ही सुनाने लगती है। क्वीन कहती कि बस अब बहुत हो गया और वहाँ पे तोड़फोड़ करने लगती है। उसके डैड उसे डांटने लगते हैं और गार्ड्स को बुलाने लगते हैं, लेकिन तभी वहाँ पर लिन और उसके ग्रैंडपा आ जाते हैं। तो सी ग्रैंडपा के सामने अच्छा बनने का नाटक करने लगती है। ग्रैंडपा कहते हैं कि अब बहुत हो गया, अब तुम्हें ड्रामा करने की ज़रूरत नहीं है। मैंने तो सोचा था कि लिन को बोलकर तुम्हें थोड़ा कंपनसेशन दिलवा दूंगा, लेकिन तुम तो बहुत ही घटिया लड़की निकली। मुझे अभी अभी पता चला कि तुमने क्वीन के साथ कितना कुछ किया है और मेरे पास उसके वो फेक फ़ोटोज़ भी तुम्ही ने भिजवाए थे और कहते हैं कि तुमने हमारी कंपनी के डिज़ाइंस भी चुराए, इसलिए तुम्हें अब सज़ा मिलेगी। और पुलिस से अरेस्ट करवाने लगते हैं। तो सी बहुत ही डर जाती है और कहने लगती है कि मैंने कुछ नहीं किया है, सब कुछ क्वीन ने किया है। क्वीन के डैड क्वीन से ही कहने लगते हैं कि तुम्हारे जैसी बेटी नहीं होती तो अच्छा होता। क्वीन कहती है कि आपने मुझे बेटी समझा ही कब था, मॉम के मरने के बाद तुरंत ही आपने इस लेडी से शादी कर ली। तभी लिन कहने लगता है कि तुम्हारी मॉम को भी इन्होंने ही मारा है पॉइजन देकर, और एक रिपोर्ट दिखाता है जिससे कि ये बात क्लियर हो जाती है।
क्वीन की फैमिली कहने लगती है कि हमने कुछ नहीं किया, हमें छोड़ दो, लेकिन लिन उन्हें पुलिस से अरेस्ट करवा देता है, जिसके बाद पुलिस उन्हें पकड़ कर ले जाती है और ग्रैंडपा भी वहाँ से चले जाते हैं। क्वीन थोड़ी सैड होती है तो लिन उसे हग करता है। नेक्स्ट सीन में वो दोनों बाहर होते हैं, जहाँ पर क्वीन उससे पूछती है कि आपने ये सारी इन्वेस्टिगेशन कब करवाई और मुझे कुछ भी बताया क्यों नहीं। लिन कहता है कि मैंने तुम्हें उस दिन बताने की कोशिश की थी, लेकिन तुमने मेरे साथ आने से मना कर दिया था और मिस्टर वैंग के साथ गेम खेलने चली गई थी। क्वीन कहती कि मुझे उस दिन फंसाया गया था, मेरी कोई भी गलती नहीं थी। लिन कहता है कि मैं जानता हूँ और उसे किस कर लेता है और कहता है कि मैं तुमसे शादी करना चाहता हूँ, तो क्या तुम मेरे प्रपोजल को एक्सेप्ट करोगी? क्वीन कहती कि आपके पास फ्लावर तो है नहीं, आप मुझे ऐसे ही प्रपोज कर रहे हैं। लिन कहता है कि तुम्हें कितने फ्लावर चाहिए? क्वीन कहती है कि फ़िलहाल एक ही लेके आ जाओ। तो लिन उसे तुरंत ही एक रोज़ देने लगता है। क्वीन पूछती है कि ये आप कहाँ से लाए? लिन कहता है कि मुझे मैजिक करना आता है। तो क्वीन कहती है कि मुझे एक और रोज़ चाहिए, तो वो उसे एक और रोज़ दे देता है। क्वीन उसके कपड़ों को चेक करती है तो उसमें काफ़ी सारे रोज़ेज़ होते हैं। लिन कहता है कि तुम मुझे बता सकती हो कि तुम्हें कितने फ्लावर चाहिए, मैं मंगा दूंगा। जो सुनकर क्वीन उसे किस कर देती है। यहाँ पर कुछ लोग उनकी फ़ोटोज़ क्लिक करने लगते हैं तो क्वीन शर्मा जाती है। जिसके बाद वो लोग डेट पर जाते हैं, जहाँ पर काफ़ी इंजॉय करते हैं और क्वीन लिन को ज़बरदस्ती एक हेयर बेल्ट पहना देती है। जिसके बाद वो एक टॉय मशीन से टॉय निकालने की कोशिश करती है, लेकिन नहीं निकाल पा रही होती है। जो देखकर शॉपकीपर कहने लगता है कि अगर तुम इसमें से एक भी टॉय निकालोगी तो मेरी शॉप का एक बड़ा सा टॉय मैं तुम्हें फ्री में दे दूँगा। क्वीन ट्राई करती है लेकिन उससे नहीं होता, लेकिन लिन निकाल लेता है। तो वो कहती है कि अब तुम मुझे टॉय दो। शॉपकीपर कहने लगता है कि मैंने आपके लिए कहा था ना कि आपके हस्बैंड के लिए। तो फिर लिन क्वीन को सिखा देता है और वो तुरंत ही दो टॉयज़ निकाल लेती है और शॉप के दो बड़े बड़े टॉयज़ फ्री में ले लेती है और बहुत खुश होती है। लेकिन शॉपकीपर बहुत ही सैड हो जाता है। लेकिन लिन तुरंत ही उसे कुछ पैसे ट्रांसफ़र कर देता है और कहता है कि मेरी वाइफ बहुत खुश है, इसलिए मैं तुम्हें कुछ पैसे दे रहा हूँ। जो देखकर शॉपकीपर बहुत ही ज़्यादा खुश हो जाता है और चिल्लाकर कहता है कि आप दोनों मेरी दुकान में फिर से आना।
जिसके बाद क्वीन ही मिस्टर लिन को प्रपोज़ करने लगती है, लेकिन लिन कहता है कि मैं तुम्हें प्रपोज़ करना चाहता हूँ और नीस पर बैठकर रिंग देकर उसे प्रपोज़ करने लगता है, जिसके लिए क्वीन हाँ बोल देती है। जिसके बाद वो लोग मैरिज सर्टिफिकेट भी ले लेते हैं। जिसके बाद रात को वो लोग घर आते हैं, जहाँ पर क्वीन ने ड्रिंक किया होता है। लिन ने उसके लिए डिनर रेडी किया होता है, लेकिन लिन उससे कहता है कि तुम बहुत ड्रंक लग रही हो तो तुम्हें जाकर आराम करना चाहिए। क्वीन कहती है कि नहीं, तुमने इतना अच्छा डिनर बनाया है तो मैं ज़रूर खाऊंगी, और खाना टेस्ट करती है और कहती है कि बहुत ही अच्छा है, और अपने हाथों से लिन को भी खिलाने लगती है, जिसमें कि वो बहुत ही गड़बड़ कर रही थी। लिन उससे पूछता है कि तुम खुश हो ना? क्वीन उसे प्यार से देखते हुए कहती है कि हाँ, मैं बहुत ही खुश हूँ क्योंकि मुझे इतना अच्छा हस्बैंड मिला है। जिसके बाद वो लिन के पास आती है और उसे कहने लगती है कि तुम बहुत ही अच्छे हो, मैं तुमसे बहुत प्यार करती हूँ, और उसे किस करने लगती है। लिन भी उसे किस करता है और कहता है कि अब मुझसे कभी भी दूर मत जाना। जिसके बाद वो दोनों फिर से किस करने लगते हैं और यहीं पर इस ड्रामा की हैप्पी एंडिंग हो जाती है। अगर आपको मेरी वीडियोस पसंद आती है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें और वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक और शेयर भी करें। Thanks for watching.